कुल्फ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप दूध लिया है। ये मैंने फुल फैट दूध लिया है। फ्रेंड्स, कुल्फ़ी बनाने के लिए कभी भी फ्रिज में रखा हुआ दूध यूज़ नहीं करना चाहिए। फ्रिज में दूध को रखने के बाद जब आप कुल्फ़ी बनाएँगे तो आपकी कुल्फ़ी में आइस क्रिस्टल्स आ जाएँगे। कुल्फ़ी बनाने के लिए हमेशा फुल फैट मिल्क का ही यूज़ करना चाहिए। तो अब इस दूध को हमें उबालना है। दूध को उबालने के लिए इसे अब हम एक बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे और यहाँ पर हमें इसे मलाई नहीं बनानी है, सिर्फ दूध को एक उबाल आने तक ही उबालना है। तो दूध में अभी उबाल आ चुका है। अब गैस की फ्लेम ऑफ करके दूध को पूरी तरह से ठंडा करना है। दूध को ठंडा करते समय आप इसे बीच बीच में इस तरह से स्टिर करते रहें। जब दूध ठंडा होता है उस समय दूध का फैट मलाई के रूप में दूध पर ऊपर जमा हो जाता है और टेस्टी कुल्फ़ी बनाने के लिए हमें दूध के फैट को दूध से सेपरेट नहीं करना है। जब तक दूध पूरी तरह से ठंडा होता है हम बाकी की प्रेपरेशन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर चार बिस्किट लिए हैं। ये बिस्किट चॉकलेट फ्लेवर वाले हैं। मैं यहाँ पर दो रीज़न से बिस्किट का यूज़ कर रही हूँ। एक तो कुल्फ़ी में बिस्किट से चॉकलेट वाला फ्लेवर आएगा, दूसरा बिस्किट से दूध में थिकनेस आएगी। फ्रेंड्स, एक कप दूध से कुल्फ़ी बनाने के लिए आपको सिर्फ चार ही बिस्किट लेने हैं। यदि आप यहाँ पर ज़्यादा बिस्किट ऐड करेंगे तो कुल्फ़ी में बिस्किट का टेस्ट आएगा। बिस्किट के छोटे टुकड़े करके अब हम जार में ट्रांसफ़र करेंगे। साथ ही हम ऐड करेंगे चार छोटे चम्मच शुगर। एक कप दूध से कुल्फ़ी बनाने के लिए चार छोटे चम्मच शुगर सफिशिएंट रहती है, लेकिन यदि आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो यहाँ पर शुगर की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। कुल्फ़ी बनाने के लिए हम यहाँ पर मलाई तैयार करने वाले नहीं हैं, इसीलिए दूध में थिकनेस लाने के लिए अब मैं दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करूँगी। मिल्क पाउडर आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं, लेकिन लेना आपको मिल्क पाउडर ही है। आपको यहाँ पर डेयरी वाइटनर यूज़ नहीं करना है। अब इन सभी चीज़ों को हमें ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पर सभी चीज़ें ग्राइंड हो चुकी हैं। अब हम बाकी की प्रेपरेशन कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ ड्राई फ्रूट्स। इसमें मैंने चार पांच बादाम लिए हैं और चार पांच काजू लिए हैं। अब ड्राई फ्रूट्स को हम अदरक कूटने वाले बर्तन की हेल्प से दरदरा क्रश करेंगे। आप चाहें तो कुल्फ़ी को बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं या फिर अपनी पसंद के दूसरे ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये क्रंची क्रंची से ड्राई फ्रूट्स कुल्फ़ी के टेस्ट को बढ़ा देते हैं। ड्राई फ्रूट्स क्रश हो चुके हैं। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। अब तक दूध भी पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें तैयार किया हुआ पाउडर ऐड करेंगे। इस पाउडर को एक साथ ऐड न करें, थोड़ा सा पाउडर ऐड करें और इसे दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप यदि इस पाउडर को एक साथ दूध में ऐड करेंगे तो इसके लम्स बन जाएंगे, इसीलिए इसे थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करें और इसे मिक्स करते जाएं। अभी हम बचे हुए पाउडर को भी ऐड करेंगे। आप चाहें तो इस पाउडर को दूध में स्पून की हेल्प से मिक्स कर सकते हैं। आप लम्स को ख़त्म करने के लिए हैंड विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो हैंड विस्कर से इसे थोड़ी देर फेंटेंगे जिससे कि इसके सारे लम्स ख़त्म हो जाएं।
आधा मिनट में ही इसके लम्स पूरी तरह से ख़त्म हो गए हैं। हमने यहाँ पर कुल्फ़ी बनाने के लिए मलाई तैयार नहीं की है और इसीलिए दूध में बिल्कुल मलाई जैसा टेस्ट लाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच क्रीम। अब जो क्रीम आपको लेनी है वो लेनी है ताज़े दूध से उतारी हुई मलाई से और वो भी मलाई के नीचे वाले हिस्से से, क्योंकि मलाई में ऊपर फैट होता है और नीचे क्रीम होती है। तो इस तरह से मलाई को मैंने यहाँ पर पलट कर रखा है और इसी के पीछे वाले हिस्से से दो बड़े चम्मच हमें क्रीम ले लेनी है। मलाई के पीछे वाले हिस्से से ये जो हम क्रीम लेते हैं, ये ठीक वैसे ही होती है जैसे कि मार्केट में अमूल फ्रेश क्रीम मिलती है। तो आप इस तरह से मलाई से उतार कर इस क्रीम को कुल्फ़ी में ऐड कर सकते हैं और इसे आप ग्रेवी में भी ऐड कर सकते हैं। अब इस क्रीम को स्मूथ टेक्सचर देने के लिए थोड़ा सा फेंट कर लेंगे। एक कप दूध के लिए दो बड़े चम्मच क्रीम सफिशिएंट रहती है। केवल चार पाँच सेकेंड तक फेंटने के बाद ये बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर की क्रीम तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें से सिर्फ़ दो बड़े चम्मच ही ऐड करेंगे। अब ये जो क्रीम है, ये दूध को बिल्कुल वैसा ही टेस्ट देगी जैसा कि आप दूध से मलाई बनाकर तैयार करते हैं। क्रीम को भी मैंने दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इसी स्टेज पर हम इसमें क्रश किए हुए ड्राई फ्रूट्स भी ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स को भी दूध के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो ये कुल्फ़ी बनाने के लिए दूध रेडी हो चुका है।
बिना दूध को पकाए ही इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक हो चुकी है, क्योंकि हमने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है और बिस्किट ऐड किए हैं।
यदि आप यहाँ पर मिल्क पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इस दूध को थोड़ा सा पका कर ले लें, जिससे कि इसमें थोड़ी थिकनेस आ जाए। अब कुल्फ़ी को सेट करने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिए है कुल्फ़ी मोल्ड। आप इसको जो कॉफ़ी वाले मग होते हैं उसमें भी सेट कर सकते हैं, या फिर स्टेनलेस स्टील के बर्तन में भी आप इस कुल्फ़ी को जमा सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर बर्तन के चेंज होने से इसके सेट होने का थोड़ा सा ड्यूरेशन बढ़ जाता है। तो अब इसी तरह से एक एक करके सभी मोल्ड में हम इस दूध को फिल करेंगे। फ्रेंड्स, आप इस कुल्फ़ी को यदि एक बार ट्राई करेंगे तो आपकी फैमिली में बार बार इसकी डिमांड होगी, क्योंकि ये बहुत ही डिलीशियस बनकर तैयार होती है। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसकी प्रेपरेशन में आपको ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है और इसकी कॉस्ट भी बहुत ही कम आती है।
लास्ट में मैंने यहाँ पर लिया है एक कॉफ़ी मग। इस तरह से आप कॉफ़ी मग में भी कुल्फ़ी को सेट कर सकते हैं।
एक कप दूध से यहाँ पर छः कुल्फ़ी बनकर तैयार हुई हैं। तो आप देख सकते हैं मार्केट के कंपैरिजन में ये बहुत ही कम कॉस्ट में बनकर तैयार हो जाती हैं और इसका टेस्ट तो बहुत ही लाजवाब होता है। अब इनको कवर करेंगे हम एक फॉइल पेपर से।
फॉइल पेपर से कवर करने के बाद सेंटर में एक नाइफ से आप कट लगा दें और यहीं पर आप स्टिक लगा दें।
अब सभी कुल्फ़ी मोल्ड को हमें इसी तरह से फॉइल पेपर से कवर करना है। मोल्ड को फॉइल पेपर से कवर करने के बाद इसे सेंटर में नाइफ से कट करके यहाँ पर स्टिक लगा देनी है। सभी कुल्फ़ी मोल्ड कवर हो चुके हैं। अब इनको पाँच से छः घंटे के लिए फ्रीज़र में रखना है ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो सके।
छः घंटे में बहुत ही बढ़िया कुल्फ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। अब बस इसका फॉइल पेपर हटाकर इसे कुछ सेकंड के लिए आप इस तरह से पानी में डिप करके रखें और हल्का सा इस तरह से घुमा दें। थोड़ा सा इस पर क्रश किया हुआ पिस्ता लगा दें। थोड़ा सा पिस्ता कुल्फ़ी पर स्प्रिंकल कर दें और ये बहुत ही बढ़िया कुल्फ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। इसे बनाने के लिए आपको ज़्यादा टाइम भी खर्च नहीं करना पड़ेगा और ये टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आप इस कुल्फ़ी की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और यदि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।